Today's video we are going to discuss about thermal method of analysis. और इस थर्मल मेथड ऑफ एनालिसिस के अंदर फर्स्ट जो एनालिसिस का मेथड है वो है TGA, that is thermogravimetric analysis. इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो thermal method of analysis a branch of material science. Material science की वह ब्रांच है जिसके अंदर क्या होता है, मटेरियल की प्रॉपर्टीज का स्टडी किया जाता है as a function of temperature और टाइम। ठीक है, कोई भी मटेरियल है उसकी फिजिकल चेंज क्या हो रहे हैं उस मटेरियल के अंदर और केमिकल चेंज क्या हो रहे हैं, उसको किसके फंक्शन के रूप में रीड किया जाएगा, स्टडी किया जाएगा, टेम्परेचर और टाइम के फंक्शन के रूप में स्टडी किया जाता है। ठीक है, अब इसका जो फर्स्ट मेथड है वो है TGA, उसके बारे में अपन आज पढ़ेंगे। तो देखिए आगे, TGA का फुल फॉर्म होता है thermo gravimetric analysis. Thermogravimetric analysis. तो इसके अंदर क्या डिस्कशन होता है कि जो भी मान लीजिए अपना कोई सब्सटेंस है उसके अंदर अपने को चेंज देखना है, या क्या कह सकते हैं कोई मटेरियल है उसके अंदर अपने को क्या देखना है, चेंज देखना है। तो जो चेंज है वो किसके फंक्शन के रूप में, टेम्परेचर के फंक्शन के रूप में अपने को रीड करना, करना होता है इस thermogravimetric analysis के अंदर और डिफरेंट टाइम इंटरवल के अंदर। ठीक है, टेम्परेचर के रूप में रिकॉर्ड करना होता है और डिफरेंट टाइम इंटरवल होना चाहिए। तो देखिए इसमें in this technique the change in weight, कोई भी मटेरियल है उसके वेट के अंदर कितना चेंज हो रहा है वो recorded as a function of temperature, as a function of temperature के रूप में, मतलब कितना टेम्परेचर उसके अंदर अपन इंक्रीज कर रहे हैं, कितना टेम्परेचर उसके अंदर अपन डिक्रीज कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग उस सब्सटेंस या उस मटेरियल के वेट में क्या चेंज हो रहा है वो इसके अंदर स्टडी किया जाता है। अब वेट चेंज होता है वो वेट लॉस भी हो सकता है और वेट क्या हो सकता है, गेन भी कर सकता है। कोई भी मटेरियल वेट लॉस भी कर सकता है और वेट क्या कर सकता है, गेन भी कर सकता है। तो इसमें देखिए कि वेट चेंज होता है वो टू टाइप से हो सकता है, या तो फिजिकल चेंजेस हो रहे हों उसके अंदर या क्या हो रहे हों, केमिकल चेंजेस हो रहे हों। ठीक है, या तो फिजिकल चेंजेस या केमिकल। फिजिकल के अंदर क्या होता है, मेल्टिंग हो रहा हो, वेपोराइजेशन हो रहा हो या उसका क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग तो क्या हो गई, ये तीन चेंजेज हैं जो फिजिकल चेंजेज हैं। और केमिकल के अंदर देखिए ऑक्सीडेशन हो सकता है, कॉरोजन हो सकता है, डिकम्पोजिशन हो सकता है उस मटेरियल का, और उस मटेरियल से डिहाइड्रेशन हो सकता है। ठीक है, थर्मोग्राम, थर्मोग्राम क्या होता है कि मान लीजिए अपना वेट चेंज हो रहा है, वेट चेंज, वेट चेंज का किसके अगेंस्ट अपने प्लॉट ले रहे हैं, टेम्परेचर के against at a different time interval के अकॉर्डिंग। तो ये जो है, ये जो ग्राफ बनेगा उसी को क्या कहेंगे अपन, थर्मोग्राम। ये इसका नाम क्या होता है दूसरा, thermogravimetric कर्व भी इसको कहते हैं। तो देखिए the plot in between weight change against किसके, टेम्परेचर के, at a different time interval होता है, इज कॉल्ड thermogravimetric कर्व या थर्मोग्राम। इस थर्मोग्राम या इस जो ये है thermogravimetric कर्व है, इसको कैसे बनाते हैं वो देखिए। तो वेट चेंज ले लिया, इधर वेट या मास चेंज ले लिया, ठीक है, और इस एक्सिस पे क्या ले लिया मैंने, टेम्परेचर, और वो भी किसमें, डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर। तो इस तरीके का एक कर्व आता है। तो इसके अंदर जो ए बी कर्व है ये क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो इसमें देखिए ये वेट, ये इसमें इधर क्या हो रहा है, वेट हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब देखिए इसमें वेट क्या है, स्टेबल है, मीन्स वेट के अंदर कोई चेंज नहीं है ए बी कर्व के अंदर। और ऐसे ही यहाँ पे सी डी है, ये भी क्या है, हॉरिजॉन्टल है, तो इसमें भी देखिए या वेट था तो इसमें भी कोई वेट चेंज नहीं है। तो ए बी और सी डी वो हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं जो क्या बताती हैं कि इसमें कोई वेट चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। लेकिन देखिए टेम्परेचर देखिए ए से बी की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पे टेम्परेचर कुछ और था और यहाँ पे बी के पास में टेम्परेचर क्या होगा, कुछ और होगा, ठीक है। ऐसे ही बी से सी में आएँगे तो बी के पास टेम्परेचर कुछ और है और यहाँ पे सी के पास टेम्परेचर कुछ और है। और सी से डी तक की तरफ जाएँगे तो क्या होगा, सी के पास टेम्परेचर कुछ और है और डी के पास टेम्परेचर कुछ और है। मीन्स टेम्परेचर क्या होगा, कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होता रहता है, जबकि वेट के अंदर क्या होता है, कभी चेंज होता है, कभी वो मॉलिक्यूल स्टेबल होता है, कभी उसके अंदर डिकम्पोजिशन हो जाता है, ठीक है। तो जो ए बी ग्राफ है अपना, इसके अंदर जो अभी अपन ने पढ़ा है उसमें देखिए this horizontal region indicate there is no mass change, कोई मास चेंज नहीं हो रहा है, ये मैंने अपने आपको समझा दिया है। एंड सेकंड देखिए बी सी ग्राफ, ये बी सी ग्राफ है, this indicating a weight loss, weight loss indicate करता है, क्यों, क्योंकि बी के ऊपर क्या है, यहाँ पे देखिए वेट इतना या मास इतना है, जबकि सी तक यदि कोई भी मॉलिक्यूल या कंपाउंड आता है यहाँ तक तो इसका मास कितना हो जाता है, इतना हो जाता है। तो देखिए पहले इतना था, अब इतना हो गया, मतलब डिक्रीज हो रहा है मास, ठीक है। तो बीसी जो ग्राफ है ये क्या शो करता है कि वेट लॉस। अब ये वेट लॉस कैसे हो सकता है, डिहाइड्रेशन से भी हो सकता है, डिकम्पोजिशन से भी होता है, सब्लिमेशन से हो सकता है, डिजॉर्प्शन हो या इवेपोरेशन हो। तो इन तरीकों, इन सारे टेक्निक से क्या हो सकता है, वेट लॉस हो सकता है।
जो सबसे पहला जो thermogravimetric analysis का जो थर्मोग्राम है वो अपन पढ़ रहे हैं कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट, जिसका फॉर्मूला क्या होता है C A C two O four dot H two O, ठीक है। ये जो कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट है इसका थर्मोग्राम है। इसके अंदर ऊपर की तरफ देखिए यहाँ पे वाई एक्सिस पे क्या है, मास इन ग्राम है, और यहाँ पे एक्स एक्सिस पे मैंने क्या लिया है, डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर टेम्परेचर, ठीक है। तो ए से बी जो कर्व आ रहा है, ए से बी के अंदर जो कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट है वो क्या है, स्टेबल है, मीन्स उसके अंदर कोई मास चेंज नहीं हो रहा है। और यहाँ तक क्या हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट होता है वो up to hundred degree centigrade तक क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा। जैसे ही हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड से टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट करेगा, उसका डिकम्पोजिशन या डिहाइड्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एच टू मॉलिक्यूल रिमूव हो रहा है, इसका मतलब डिहाइड्रेशन हो रहा है। तो इस कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट से एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल रिमूव हो गया, तो क्या बना, कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है। और ये कैल्शियम ऑक्सलेट 220 डिग्री सेंटीग्रेड, 226 डिग्री सेंटीग्रेड पर ये स्टेबल मॉलिक्यूल होता है और 226 से 346 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक ये स्टेबल होगा, ठीक है। अब इसको और गर्म करते जाएंगे धीरे धीरे, और जैसे ही इसका टेम्परेचर 346 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो जाएगा तो ये वापस इसके अंदर से क्या निकलेगा, सीओ मॉलिक्यूल निकलेगा, ठीक है। कार्बन मोनोक्साइड रिमूव हो जाएगा, इसमें से रिलीज़ होगा, और इस कार्बन मोनोक्साइड के रिमूव होने से क्या बनेगा अपने पास, कैल्शियम कार्बोनेट। और ये जो टेम्परेचर है 420 डिग्री सेंटीग्रेड, यहाँ से 660 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, टेम्परेचर तक क्या रहेगा, ये स्टेबल मॉलिक्यूल रहेगा। यहाँ पे इसमें कोई मास चेंज नहीं है, लेकिन देखो टेम्परेचर चेंज है, 420 डिग्री सेंटीग्रेड से क्या है 660 डिग्री सेंटीग्रेड। जैसे ही टेम्परेचर 660 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर होगा, इंक्रीज होगा, वैसे क्या होगा, इसके अंदर से सी ओ टू मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएगा और लास्ट में अपने को क्या प्रोडक्ट मिलेगा, का कैल्शियम ऑक्साइड। और ये कैल्शियम ऑक्साइड है वो 980 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या रहेगा, स्टेबल मॉलिक्यूल रहेगा। तो ये क्या है, थर्मोग्राम है किसका, कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट का।